नमस्कार दोस्तो, Steady Point and Computer Challenge आपका फिरसेग बर स्वागत है दोस्तो, आज किस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि MS Word में Multilevel List का उपयोग किस तरीके से किया जाता है दोस्तो, आपकी जानकार एक लिए बता दूँ कि MS Word में Multilevel List बहुत ही कमाल का टूल है यहाँ आपको Home Tap की Paragraph Group में मिवजूद मिल जाएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं, नमबरिंग बुलेट और नॉर्मल बुलेट के बाद आप देख पाएंगे Multilevel List का आप्शन यहाँ पे दिया गया होता है दोस्तो बहुत से लोगों को इस टून को उप्योग करने में परिसानी आती है तो चलिए, आज बहुत ही सिंपल तरीके से जानते हैं कि इस Multilevel List को उप्योग आप किस तरीके से कर सकते हैं, वक किन जगों पे कर सकते हैं दोस्तो Multilevel को नाम से पहले समझे Multilevel मतलब होता है कि अलग-लग level के चीजों को मिला कर एक लिस्ट बनाए जाना जैसे कि आप Multilevel List भी क्लिक करके देख सकते हैं यहाँ पे आपको अलग-लग तरग का Multilevel दिया हुआ है जैसे कि 1, A, फिर उसके अंदर में रोमन संख्या में एक और 1 दिया हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है 1, 1.1, 1.1, 1.1 और ऐसी ही यह क्रम आगे भढ़ाय गया है यहाँ पे आप बुलेट्स में देख पाएंगे, यहाँ पे नॉर्मल बुलेट्स लिया गया है जो अलग-लग तरगा दिख रहा है हेडिंग में भी आप देख सकते हैं, हेडिंग 1, इसके अंदर हेडिंग 2, फिर हेडिंग 3, फिर हेडिंग 4 हम यहाँ पर सबसे पहले normal, सबसे पहरे नंबर पर जो दिया है जिसमें 1, A फिर उसके अंदर में normal, रोमन संक्क्या में जो 1 दिया है इसका इस्तमाल करने करने वाले हैं दोस्तो, multi-level इस्तमाल करने से पहले आब एक multi-level list बना देचिए जैसे कि हम यहाँ पर उधारन के लिए बनाते हैं इंडिया 36 गड़ और रायपूर दोस्तों इंडिया एक कंट्री का लेवल है सीची यानि कि 36 गड़ एक स्टेट का लेवल है और रायपूर यानि कि एक सिटी जो 36 गड़ के अंदर आती है यह एक city का level है इसको multi-level list बनाने के लिए हम पहले इसे select करेंगे select करने की बाद हम जाएंगे multi-level list में यहाँ पर जाने की बाद हम पहले नंबर का multi-level list इस्तमाल करना चाहते हैं जिसमें हम चाहते हैं कि इंडिया 1 में और 36 गड़ A में और रायपुर हमारा रोमन संख्या का 1 में आए हम इस पर click करते हैं आप देख पाएंगे यहाँ पर multi-level list अभी इस्तमाल नहीं हुआ है इसे इस्तमाल करने के लिए हम यहाँ पर दो और नए tools का इस्तमाल करेंगे जो होता है increase indian और decrease indian indian को बढ़ाना और indian को कम करना दोस्तों हमें इंडिया को 1 में रखना है इस तरह हम इसे 1 में रहने देंगे जबकि 36 गड़ को हमें लेकि आना है A में इसके लिए 36 गड़ में C के पहले click करें और यहाँ पर use करें increasing indian आप देखेंगे यहाँ पर एक indian create हो जाएगा अब ठीक वैसे ही रायपूर को हमें इंडिया और 36 गड़ दोनों के अंदर लेकि आना है यहाँ पर हम increase indian दो बार इस्तमाल करेंगे एक और दो यहाँ पर आप देख पाएंगे हमारे पास multi level list यहाँ पर इस्तमाल हो चुका है ऐसे ही बिलकुल आसान तरीकी से आप multi level list का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों इंडिया के नीचे जैसे आप और कोई country का नाम लिखना चाहें जैसे कि स्रिलंका पाकिस्तान इस तरह से आप country के level जब लिखते जाएंगे आप अपने multi level के इस्तमाल कर पाएंगे ठीक वैसे ही यदि आप city level पर आते हैं जैसे कि यहाँ पर हम अजमेर लिखते हैं या फिर आप अन्ने किसी तरह के सहर का नाम जब यहाँ पर टाइप करेंगे आप देख पाएंगे इसका level इस तरह से create होते जाएगा दोस्तो इसका इस्तमाल आप कई सारे प्रोजेक्ट में कर सकते हो प्लस यदि आप किसी तरह का question paper डिजाइन कर रहे हैं तो यहाँ पर unit number 1 का question number 1 का 1,2,3,4 या फिर unit number 1 का question number A का 1,2,3,4 इस तरह से आप अलगलग levels के इस्तमाल करके multi level इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तो मैं उम्मित करता हूँ कि आपको multi level इस्तमाल करना आगे होगा यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो यदि आपको यह टूल समझ में आया हो तो क्रिपयाट वीडियो को लाइक जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस बड़ों को देखने के लिए आपका धन्यवाद